Hello friends, welcome to latest speech. तो फ्रेंड्स आज हम स्टार्ट करेंगे Evs Pedagogy का चैप्टर नंबर फाइव, जो कि है scope and relation of E V S to science and social science. Friends हम लोग पहले ही chapter number one to four तक हम लोग पहले से वीडियो बना चुके हैं और उसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके वो चैप्टर वन टू फोर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट पॉइंट जो कि है फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपनों का स्कोप ऑफ ईवीएस। तो ईवीएस से हम लोग को क्या एडवांटेज मिलती है, क्या स्कोप मिलती है, उसके बारे में देख लेते हैं। तो friends first point, preservation and protection of natural resources like water, soil, forest etcetera. तो फ्रेंड्स हम लोग ईवीएस के माध्यम से हम लोग को ये पता चलता है कि हम लोग के जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज है, जैसे करके पानी, मिट्टी, जंगल, तो ये सबको हम लोग कैसे करके प्रोटेक्ट कर सके और उसे कैसे करके प्रिजर्व कर सके, उसके बारे में हम लोग को नॉलेज मिलती है due to the learning of E V S. उसके बाद friends awareness about various renewable and non renewable resources of the region. तो फ्रेंड्स उसके साथ साथ हम लोग को और क्या जानना मिलता है, जितने भी हमारे आसपास जितने भी रिन्यूएबल जो कि हम लोग रिन्यू कर सकते हैं और जितने भी नॉन रिन्यूएबल है रिसोर्सेस है, उन लोग के बारे में हम लोग को अवेयरनेस मिलती है। तो उसके हिसाब से हम लोग यूज कर सके कि नॉन रिन्यूएबल को हमको बहुत ही अच्छे से यूज करना है, उसका कुछ भी वेस्ट नहीं करना है, और रिन्यूएबल एनर्जी को भी हम लोग कैसे करके रिन्यू कर सके उसके बारे में हम लोग को डिटेल मिलती है, उसके बारे में अवेयरनेस मिलती है due to the learning of E V S. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, to know about the importance of biodiversity and the dangers to the species in environment. तो फ्रेंड्स हम लोग ईवीएस के माध्यम से हम लोग को ये भी सीखना मिलती है कि अपने जो दूसरे जितने भी स्पीसीज हैं उनके ऊपर क्या डेंजर आ सकती है और उस सबको कैसे करके हम लोग को प्रिजर्व कर सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग को नॉलेज मिलती है और बायोडाइवर्सिटी के बारे में हम लोग को पूरा का पूरा नॉलेज मिलती है ड्यू टू the E V S. उसके बाद का पॉइंट देख लेते हैं, studies about variety of flora and fauna and their protection. जैसे करके प्रीवियस पॉइंट में भी था कि हम लोग को फ्लोरा और फ्यूना के बारे में हम लोग को स्टडी मिलती है और उनको प्रोटेक्शन के बारे में मिलती है। फ्लोरा और फ्लोरा मतलब एनिमल और प्लांट, ठीक है फ्रेंड्स, प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में हम लोग को कैसे करके उनके डिफरेंट वेराइटी को भी हम लोग जान पाते हैं और साथ साथ उन लोगों को कैसे करके प्रोटेक्शन दिया जाए उसके बारे में भी हम लोग को ये नॉलेज मिलती है। Next point, to understand the causes and consequences due to the natural calamities और नेचुरल डिजास्टर्स। तो फ्रेंड्स जैसे करके हम लोग के यहाँ जैसे करके नेचुरल कैलामिटीज या फिर डिजास्टर्स आते हैं, जैसे करके फ्लड हो गया, अर्थक्वेक आ गया, तो उसका हम लोग को ईवीएस के मदद से उनका रीजन मिलता है कि क्यों होता है और उससे हम लोग कैसे करके बच सके, तो उसके बारे में हम लोग को अवेयरनेस देती है E V S. Next point, causes of pollutions and measure to minimize the effects. E V S हम लोग को पॉपुलेशन और पॉल्यूशन इनका जो कॉज है वो देता है और कैसे करके मेजर भी देता है कि हम लोग कैसे करके उसके इफेक्ट को, वो जो पॉल्यूशन के इफेक्ट को कैसे करके हम लोग मिनिमाइज कर सके, उसके ऊपर हम लोग को अवेयरनेस और आइडियाज भी देती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये रह गया फर्स्ट पार्ट जो कि है स्कोप। अभी नेक्स्ट पार्ट पे बढ़ते हैं जो कि है relationship between E V S and science. हम लोग यहाँ फ्रेंड्स दो पार्ट में पढ़ेंगे, एक तो relationship between E V S and social science और एक relationship between E V S and science. तो फर्स्ट पढ़ते हैं ईवीएस एंड साइंस के ऊपर। The formal areas of science introduced in E V S. जो फॉर्मल एरियाज है साइंस का जिसे हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं ईवीएस में, पढ़ते हैं ईवीएस में, वो रहा following as per the list. First हो गया प्लांट्स एंड एनिमल्स। तो ईवीएस में हम लोग साइंस के ये सब टॉपिक को पढ़ते हैं, जैसे करके ये हो गया first point plants and animal, air we breathe, water we drink, the weather, the earth, our body, simple machine. ये सब को, ये जो है ये सब साइंस के टॉपिक्स है जिसके हम लोग क्या जिसको हम लोग ईवीएस में पढ़ते हैं। और प्लांट्स के एनिमल्स में क्या पढ़ते हैं हम लोग, डिफरेंट वैरायटी ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स को पढ़ते हैं। एयर we breathe, कौन से एयर को मतलब कौन से गैस को हम लोग ब्रीथ इन करते हैं, कौन से गैस को हम लोग ब्रीथ आउट करते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं। वाटर we drink, कैसे करके हम लोग साफ पानी पी सकें। वेदर, कौन से वेदर में क्या चीज़ आता है, कौन से वेदर में हम लोग को कैसे करके प्रिजर्व करना है अपने आप को, उसके बारे में पढ़ते हैं। अर्थ, अर्थ के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, अर्थ कहाँ एग्जिस्ट करता है, हम लोग अपने सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं, हम अपने जो क्या बोलते हैं स्टार्स के बारे में पढ़ते हैं, मून्स के बारे में पढ़ते हैं। उसके साथ साथ our body, हम अपने बॉडी के बारे में पढ़ते हैं, हम लोग के कितने <clears throat> कितने बॉडी पार्ट्स है, कौन से बॉडी पार्ट्स किस काम में आता है, उसके बारे में पढ़ते हैं। और उसके साथ साथ ये गया फिजिक्स जो कि है सिंपल मशीन, सिंपल मशीन के बारे में पढ़ते हैं, जैसे करके साइकिल, बाईसाइकिल, इलेक्ट्रिक बल्ब, ये सब हो गया। तो फ्रेंड्स अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। Some non formal areas are habit of cleanliness, good health, power of observation, gardening etcetera. तो फ्रेंड्स हम लोग पहले पॉइंट में पढ़े थे कि कुछ फॉर्मल एरियाज था जो कि साइंस का, जिसे हम लोग पढ़ रहे थे, जैसे करके प्लांट एनिमल हो गया। और हम लोग नॉन फॉर्मल एरियाज से भी कुछ पढ़ते हैं, जैसे करके हो गया फ्रेंड्स हैबिट ऑफ क्लीनलीनेस, हम लोग को कैसे करके क्लीनलीनेस रखना है अपने सोसाइटी को, अपने आसपास को, अपने आप को। उसके साथ गुड हेल्थ, कैसे करके अपना हेल्थ को बनाए रखना है अच्छे से। उसके साथ साथ पावर ऑफ ऑब्जर्वेशन भी मिलती है, जैसे करके हम लोग अगर देख लीजिए कि हम लोग पेड़ के बारे में पढ़े हैं ईवीएस में, तो उसके हिसाब से हम लोग जैसे करके हमारे आसपास एनवायरनमेंट में रहता है पेड़, तो हम लोग उसके पास जाके उसके हिसाब से जैसे करके हम लोग अगर एक टॉपिक पढ़े कि इवनिंग को <clears throat> पेड़ जो कि है वो क्या करती है, ऑक्सीजन को ब्रीथ इन करती है और कार्बन डाइऑक्साइड को ब्रीथ आउट करती है। तो उसका हम लोग ऑब्जर्वेशन देख सकते हैं रात को जाके जैसे करके। और उसमें क्या होता है कि जैसे करके हम लोग स्टडी में पढ़े रहते हैं कि रात में पेड़ के नीचे नहीं जाना चाहिए, तो उसका ऑब्जर्वेशन हम लोग कर सकते हैं कि क्यों नहीं जा सकते, क्योंकि वो ऑक्सीजन को उस टाइम ब्रीथ इन करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करता है, वो ब्रीथ आउट करता है। उसके साथ साथ हम लोग को गार्डनिंग के बारे में भी <clears throat> पता चलता है इन ईवीएस। चलते हैं फ्रेंड्स अभी relationship between E V S and social science. तो फ्रेंड्स फर्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, social science is the scientific study of human society and the social relationship. तो सोशल साइंस क्या है फ्रेंड्स, एक तो साइंटिफिक स्टडी है जो कि हमारे ह्यूमन सोसाइटी और सोशल रिलेशनशिप के बारे में बताता है। Next point, <clears throat> we learn about progress and development of our society. तो फ्रेंड्स हम लोग का सोसाइटी, हम लोग का डेवलपमेंट कैसे हुआ सोसाइटी का, हम लोग कैसे करके प्रोग्रेस करें, जैसे करके हम लोग पहले बंदर से कैसे करके इंसान बने, उसके बारे में भी हम लोग को ये ईवीएस से पता चलता है, जो कि है एक तो सोशल साइंस का टॉपिक। तो इस तरह से फ्रेंड्स ईवीएस और साइंस एंड सोशल साइंस के साथ इसका रिलेशनशिप है। तो फ्रेंड्स इस टॉपिक जैसे करके हम लोग का थ्योरी खत्म हो जाएगा तो हम लोग फ्रेंड्स फिर ये टॉपिक वाइज इसका एमसीक्यूज भी लेके आएंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए ये वीडियो में इतना ही। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो फ्रेंड्स अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर करिएगा। और फ्रेंड्स अगर आप।